Uttar Pradesh की राजधानी lucknow में नोटबंदी के दौरान जन्म लेने वाले Khazanchi यादव का आठवां जन्मदिन मनाया गया। samajwadi party अध्यक्ष और यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री akhilesh yadav भी इस दौरान मौजूद रहे। सपा कार्यालय में हर साल Khazanchi का जन्मदिन मनाया जाता है। साल दो हज़ार सोलह में नोटबंदी के दौरान पैदा हुए बालक Khazanchi यादव का बर्थडे जोर शोर से मनाया गया। अखिलेश ने Khazanchi यादव को लड्डू खिलाया, उसे साइकिल गिफ्ट की। इस दौरान Khazanchi की मां भी वहां मौजूद थी। Khazanchi ने akhilesh yadav को कविता भी सुनाई।
Khazanchi जितना बड़ा होता जा रहा है, नोटबंदी की नाकामी उतनी ही हम लोगों को दिखाई देने लगी है। और सच्चाई तो ये है कि नोटबंदी दुनिया के आर्थिक इतिहास का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार के रूप में उभर करके आया है। नोटबंदी भाजपा के भ्रष्टाचार का महासागर साबित हुई है। नोटबंदी के समय जितने भी दिखावटी लक्ष्य रखे गए थे, उनमें से एक भी पूरा अभी तक सरकार नहीं कर पाई और न दावा कर पाई है आज तक कि नोटबंदी के समय पर जो उन्होंने लक्ष्य रखे थे वो एक भी लक्ष्य पूरा सरकार का नहीं हुआ है। नोटबंदी केवल दिखावटी उनका और दिखावटी बनकर के रह गई है। नोटबंदी का असर स्लो पॉइजन जैसा था। पिछले आठ साल में इसने किसान, मजदूर, मध्यम वर्ग, नौकर, नौकरी पेशा, पेशेवर लोग और छोटे दुकानदार, व्यापारी, रेडी पटरी, फेरी वाले सबको अपना शिकार बनाया और कोई वर्ग नहीं छूटा होगा जिस वर्ग को नोटबंदी की वजह से क्षति न पहुंची हो। नोटबंदी न केवल नोटबंदी रह गई थी, बल्कि नोटबंदी के बाद जो भारतीय जनता पार्टी के अन्य फैसले भी लिए गए, जैसे जी एस टी, और उससे भी बड़े पैमाने पे कारोबारियों का नुकसान पहुंचाने का काम भारतीय जनता पार्टी ने किया।
सपा अध्यक्ष ने कहा, सच्चाई तो यह है कि नोटबंदी दुनिया के आर्थिक इतिहास का सबसे भ्रष्टाचार रूप के तौर पर उभर कर सामने आई। नोटबंदी बीजेपी के भ्रष्टाचार का महासागर साबित करती है। इस दौरान जितने भी दिखावटी लक्ष्य रखने वाले हैं उनमें से एक सरकार पूरा नहीं कर पाई और ना ही दावा कर पाई कि उसने लक्ष्य पूरा किया। नोटबंदी केवल दिखावटी बनी। akhilesh yadav ने कहा कि नोटबंदी का असर धीमे जहर की तरह है। पिछले आठ साल से इसकी वजह से किसान, मजदूर, नौकरी पेशा, मध्य वर्ग और छोटे दुकानदार, रेहड़ी पटरी वाले सबको अपना शिकार बनाया। अगर कोई वर्ग नहीं छूटा होगा जिस वर्ग पर नोटबंदी की वजह से नुकसान ना हुआ हो। नोटबंदी न केवल नोटबंदी रह गई, बल्कि उसके बाद भी बीजेपी सरकार ने जी एस टी जैसे फैसले लिए, उससे भी व्यापारियों को नुकसान हुआ।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.